हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? हो बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, Cooking Dil Se में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे आपको देख के ही पता चल गया है तो आज हमने बनाए हैं गोंद के लड्डू। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं, बहुत ही हेल्दी हैं, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं। तो सर्दियाँ ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही हैं, तो मैंने सोचा चलिए अब लड्डू बना ही लेते हैं नाना करते हुए। तो क्या करना है, सबसे पहले लेना है कढ़ाई में थोड़ा सा आपको देसी घी लेना है और उसे अच्छे से मेल्ट कर लेना है। मेल्ट करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे काजू। तो थोड़े से मैंने काजू लिए हैं, इसे अच्छे से इस तरह से दो से तीन मिनट तक आप फ्राई कर लीजिए। थोड़े से करारे से हो जाएं, बस उतने फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा आपको इसे पकाने नहीं है। जब हल्के से इस तरह से ब्राउन सा दिखने लगे तो आपको निकाल लेना है और इसी तरह से इससे ज़्यादा नहीं करिएगा आप, बस इतना ही आपको ब्राउन करने हैं। सारे आप निकाल लीजिए काजू और फिर इसी जितना घी बचा हुआ है इसी में हम थोड़े से बादाम डाल लेंगे। इसे भी दो से तीन मिनट तक हमें अच्छे से फ्राई करने हैं। तो आपको फ्लेम बहुत तेज़ नहीं करना है, मीडियम फ्लेम करना है। जब बादाम अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो ये थोड़े फूले फूले दिखेंगे, तो बस आपको इस तरह से बादाम को भी निकाल लेना है। देसी घी हमें थोड़ा ज़्यादा लेना है और इसके मुट्ठी भर मैं इसमें डाल दे रही हूँ गोंद। गोंद क्या होता है कि जैसे ही हम डालते हैं उसमें थोड़ा सा घी हमारा हल्का सा गर्म होना चाहिए और थोड़ा सा अच्छे से चलाएंगे तो इस तरह से उसका जो क्वांटिटी है एकदम डबल हो जाता है। छोटे-छोटे एकदम फूल के, जैसे मक्की का लावा होता है, मक्की जो हम पॉपकॉर्न बनाते हैं उस तरह से एकदम फूल जाता है। तो इसे इस तरह से इसी स्टेज पे जब अच्छे से फूल जाए, कच्चे नहीं रहने चाहिए, नहीं, नहीं तो दांतों में चिपकेंगे। अब इसके बाद क्या करना है, और घी डालना है आपको। एक बड़ा चम्मच घी डाल लेंगे और उसके अंदर डालेंगे मखाने। तो मखाने और जो घी होता है उसकी बड़ी अच्छी दोस्ती होती है। जैसे ही आप मखाने डालेंगे घी में तुरंत ये पी जाता है, आपको पता ही नहीं चलेगा कहाँ चले गए सारा घी। तो इसे हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, अच्छी तरह से आपको इसे फ्राई कर लेने हैं। जब फ्राई हो जाएंगे तो साइज़ में थोड़े छोटे-छोटे दिखाई देंगे, थोड़े से हल्के हल्के से ब्राउन करने हैं, बहुत ज़्यादा आपको ब्राउन नहीं करना है और फ्लेम को मीडियम ही रखना है, तेज़ नहीं करना है। तो अब थोड़ा सा हम ज़्यादा घी डालेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। और जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो आपको इसके अंदर डालना है गेहूँ का आटा। आप आटा अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हैं, एक से दो कप ले सकते हैं। मैंने थोड़ा तीन कप लिया है, थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, थोड़े से ज़्यादा लड्डू बना रही हूँ। तो इस तरह से आपको अच्छे से इसको मिक्स करना है।
और मिक्स करके चलाते रहना है। ये जो भूनने का प्रोसेस होता है थोड़ा सा लंबा होता है और बहुत मेहनत लगती है, हाथ दर्द हो जाते हैं, लेकिन हमें धीरे धीरे से इसे पेशेंस के साथ अच्छे से इसे भूनना है। जब इस स्टेज पे एकदम ब्राउन हो जाए, दाना दाना अलग हो जाएगा और अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, तब आपको गैस बंद कर देना है। अब हमारी सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं। काजू और बादाम हमने अच्छे से फ्राई कर लिए हैं, मखाने भी एकदम करारे करारे फ्राई हो गए हैं। तो काजू भी देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं, बादाम भी, और इस तरह से गोंद भी, गोंद थोड़े मैंने ज़्यादा क्वांटिटी ली है। तो अब मैं ले रही हूँ छुआरे। छुआरे जो होते हैं बहुत ज़्यादा फाइबर होता है और बहुत ही हेल्दी है, तो इसको मैं घी में नहीं उस तरह से फ्राई नहीं करना है और इसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और इसकी गुठली निकाल दीजिए और फिर इसे मिक्सी में डाल के आप इसे घुमा लीजिएगा, एकदम पाउडर सा आपको मिल जाएगा। और उसी तरह से आपको एक नारियल लेना है, मीडियम साइज़ का एक नारियल ले लीजिएगा और इसे छोटे टुकड़ों में काट के इसे भी अच्छे से पीस लेना है। काजू बादाम को हम एक साथ ही डाल देंगे मिक्सी में और उसे हमें पीस लेना है। अगर आपको दरदरा रखना है तो थोड़ा सा आप मिक्सी को रोक रोक के चलाइएगा तो ये आपका दरदरा रहेगा। मैं इसको पाउडर बना रही हूँ क्योंकि जब घर में कोई बूढ़ा होता है तो वो खा नहीं पाता है, तो उसके हिसाब से मैं बना रही हूँ। आपको जैसा पसंद हो उस तरह से कर लीजिए। तो मैंने इस तरह से इसे पाउडर बना लिया है। पाउडर बनाने से जो लड्डू होते हैं एकदम एकदम फाइन से बनते हैं, तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से ऐसा कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें मैंने तैयार कर ली हैं, मखाने पीस लिए हैं, ड्राई फ्रूट्स काजू बादाम को पीस लिया है और छुहारे जो येलो येलो छुहारे हैं उसे भी पीस लिया है। और इस तरह से गोंद को भी पीस लीजिए क्योंकि इसमें घी है तो थोड़ा सा इस तरह से दिखाई देगा। और नारियल को भी मैंने पीस दिया है मिक्सी में। तो सारी चीज़ें पीसने के बाद अब हम क्या करते हैं, कढ़ाई में थोड़ा सा डाल देते हैं एक चम्मच घी और इसे मेल्ट होने देंगे। जब अच्छे से ये मेल्ट हो जाए तो आपको इसमें डालना है गुड़। गुड़ आप जितना मीठा खाते हैं उस हिसाब से ले लीजिए, जितनी हमारी ये सारी क्वांटिटी है उस हिसाब से आपको गुड़ डालना होगा। तो 750 ग्राम तक गुड़ डाल रही हूँ और अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा खाते हैं तो वन के जी तक गुड़ लीजिएगा और अगर उससे भी ज़्यादा खाते हैं तो आप देख लीजिएगा कितना डालना है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, बहुत मीठा हो जाएगा। तो मैक्सिमम आपको वन के जी इतनी क्वांटिटी में डालना है गुड़ और उसे अच्छे से आपको मेल्ट कर लेना है इस स्टेज तक जितना मैं, मैं दिखा रही हूँ। जब इतना अच्छे से मेल्ट हो जाए तो आपको जो हमने पाउडर बना के चीज़ें रखी हैं उन्हें अच्छे से इस तरह से आपको सब स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और फिर इसके अंदर जो हमने आटा भून के रखा है उसमें भी, उसे भी अच्छे से मिक्स कर दीजिए। आटे में हमें जो घी की क्वांटिटी है वो थोड़ी ज़्यादा रखनी है, वो ध्यान रखिएगा। और फिर अच्छे से सारी चीज़ों को मिला दीजिए स्पैचुला से। अब स्पैचुला से मिला तो दिया है, लेकिन सेटिस्फेक्शन तब होगी जब हाथों से हम अच्छी तरह से मिलाएंगे, तब हमें लगेगा नहीं सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिल गई हैं, बहुत बढ़िया से मिली हैं, कहीं ज़्यादा कहीं कम इस तरह से नहीं होनी चाहिए। तो हमें हाथों से इसे अच्छे से मिला देना है। मुझे तो तभी सेटिस्फेक्शन होगा जब हाथ से मैं अच्छे से मिला दूँगी। जब अच्छे से मिल जाए तो हमने जो गुड़ का सिरप जो बनाया है, जो मेल्ट किया है गुड़, उसको उसमें डाल देना है आपको। और डाल के किसी भी आपको स्पैचुला या स्पून की सहायता से उसको मिलाना है। हाथ से स्टार्टिंग में नहीं मिलाइएगा क्योंकि गुड़ जो है बहुत गर्म है, हाथ जल सकता है। तो इसी तरह से जिस तरह से मैं मिला रही हूँ स्पैचुला से इसी तरह से मिलाइएगा। जब थोड़ी सी एक से दो मिनट हो जाए तो ये थोड़ा सा जल्दी से ठंडा हो जाता है, तो आपको अच्छे से गुड़ को मिक्स कर देना है पूरे पाउडर में, बढ़िया से मिक्स करना है। पूरे जितना भी पाउडर है पूरे अच्छे से आपको गुड़ उसमें इस तरह से मिक्स कर देना है। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपको लेना है घी, देसी घी, और पिघला के इसमें आपको डालना है। और फिर सारे पाउडर को फिर उसी तरह से अच्छे से मिक्स करना है। तो अभी क्योंकि घी भी बहुत ज़्यादा गर्म है, एकदम अच्छे से बॉईल हुआ हुआ घी है, तो हाथ से नहीं मिलाएंगे, पहले इसको स्पून की सहायता से अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे। जब अच्छे से थोड़ा सा मिक्स हो जाए, एक से दो मिनट में मिक्स हो जाए, तो आप क्या करना, फिर हाथ से अच्छे से मिक्स कर देना। फिर जब मिक्स कर लेंगे तो आपका जो लड्डू है बहुत ईज़िली बन जाएगा। तो इस तरह से जैसे मैं बना रही हूँ लड्डू, हाथ में थोड़ा सा जितना छोटा या बड़ा आपको बनाना है उतना क्वांटिटी में आप पाउडर ले लीजिए और उसे इस तरह से घुमा घुमा के इस तरह से लड्डू बना लीजिए। इसी तरह से आपको सारे लड्डू बना लेने हैं। ये लड्डू मेरा बचा है, मैंने कहा ये वाला आपको दिखा देती हूँ। सारे लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। तो देखिए लड्डू
अगर आपका लड्डू नहीं बन रहा है, सूख गया है मिक्सचर, तो आप क्या करना, थोड़ा सा घी पिघला के डाल देना तो ईज़िली लड्डू आपका बन जाएगा।
थाल भर के बन गया है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही न्यूट्रिशियस, बहुत ही हेल्दी लड्डू हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी है और बहुत कम क्वांटिटी में बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं पड़ेंगे। सस्ते में बहुत सारे आपके लड्डू बन जाएंगे और हेल्दी इतने ज़्यादा हैं, पूरी सर्दी में आपको बचा सर्दी से बचाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत ही पसंद आते हैं। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे, और कमेंट भी करिए, जो भी आपका कमेंट है वो ज़रूर करिए, हमें अच्छा लगेगा। तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और मेंबरशिप ले सकते हैं और सुपर thanks का बटन यूज़ करके आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you for watching, bye bye.